आम आदमी पार्टी को जो नया कार्यालय मिला है वो कहाँ है, कैसा दिखता है, ये देखिए। ये है आम आदमी पार्टी का होने वाला नया दफ्तर, एक पंडित रविशंकर शुक्ला लेन, नई दिल्ली। बिल्कुल ये लुटियन जोन के अंदर आता है। और ये देखिए, ये दफ्तर अंदर से, हालांकि अभी थोड़ा अस्त व्यस्त है, ये तो इसको तैयार किया जाएगा, पर ये केंद्र सरकार की तरफ से आम आदमी पार्टी को सूचित किया गया है कि उसको पार्टी ऑफिस के लिए ये एक पंडित रविशंकर शुक्ला लेन, जो कि सेंट्रल दिल्ली में लुटियन जोन में है, ये आवंटित किया जाएगा। यहाँ पर आने के लिए जो कनेक्टिविटी है वो ये है कि मंडी हाउस और जनपथ दो मेट्रो स्टेशन हैं जो यहाँ से पास पड़ते हैं। अभी जो आम आदमी पार्टी को दफ्तर आम आदमी पार्टी के पास है वो है 206 राउज एवेन्यू, पंडित दीनदयाल उपाध्याय मार्ग, जो बीजेपी का हेडक्वार्टर है, उसके पास ही आम आदमी पार्टी को मिला हुआ है। उस दफ्तर के मुकाबले ये जो दफ्तर आम आदमी पार्टी को दिया गया है ये काफी छोटा दिखाई दे रहा है। आ, ये अस्थायी कार्यालय आम आदमी पार्टी को दिया गया है, क्योंकि स्थायी तौर पर किसी भी पार्टी को जब दफ्तर के लिए दिया जाता है तो वो ज़मीन दी जाती है, दफ्तर नहीं दिया जाता है, ज़मीन दी जाती है जिस पे वो पार्टी अपना निर्माण कर ले। जैसे कि बीजेपी को दी गई ज़मीन, बीजेपी ने उस पर निर्माण करवाया, कांग्रेस को दी गई, कांग्रेस ने निर्माण करवाया, हालांकि कांग्रेस अभी तक वहाँ शिफ्ट नहीं हुई है। तो आम आदमी पार्टी को ये अस्थायी तौर पर ये जब तक कि अगला इंतजाम नहीं हो जाता तब तक केंद्र सरकार ने सूचित किया है कि ये जो दफ्तर है लुटियन जोन के अंदर, ये आम आदमी पार्टी का होगा। जो अभी जहां पर आम आदमी पार्टी का दफ्तर है 206 राउज एवेन्यू, पंडित दीनदयाल उपाध्याय मार्ग, जहां पर बीजेपी का दफ्तर भी पास में ही है, आईटीओ के पास ये दफ्तर पड़ता है। तो ये जो ज़मीन है यहाँ पर जो राउज एवेन्यू कोर्ट है आम आदमी पार्टी दफ्तर के बिल्कुल लगा हुआ, उस कोर्ट का एक्सटेंशन होना है। तो दिल्ली हाई कोर्ट का कहना था कि आम आदमी पार्टी इस दफ्तर को खाली करे क्योंकि कोर्ट का एक्सटेंशन वहां पर होना है, राउज एवेन्यू कोर्ट का, तो ये दफ्तर खाली किया जाए। आम आदमी पार्टी का कहना था कि हम खाली करने को तैयार हैं लेकिन हमें दफ्तर तो दिया जाए, जगह तो दी जाए। तो फिर केंद्र सरकार से एक दिल्ली हाई कोर्ट ने पूछा था कि जब बाकी जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं उनको सेंट्रल दिल्ली में दफ्तर के लिए जगह दी जा सकती है तो आम आदमी पार्टी को क्यों नहीं दी जा सकती। तो उसके बाद अब केंद्र सरकार ने आम आदमी पार्टी को सूचित किया है कि एक Pandit Ravishankar Shukla lane party office के लिए वो आम आदमी पार्टी को दे रही है। आम आदमी पार्टी के पास अभी 10-15 दिन हैं क्योंकि 10 अगस्त तक आम आदमी पार्टी को जो मौजूदा कार्यालय है जहां पर आम आदमी पार्टी 2016 में शिफ्ट हुई थी, वही आम आदमी पार्टी का मुख्य कार्यालय इस समय है। तो 10-15 दिन है तब तक आम आदमी पार्टी यहां पर अपना काम कर सकती है। और आगे आम आदमी पार्टी संभव है कि यहाँ से अपना जो काम है वो करे, क्योंकि आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी के तौर पर जो दफ्तर है वो ये अलॉट किया गया है, लेकिन आम आदमी पार्टी की तरफ से अभी इस पर प्रतिक्रिया नहीं आई है कि जो अलॉट किया गया है इसके ऊपर वो क्या कह रहे हैं, लेकिन अलॉट ये किया गया है तो संभव है कि यही दफ्तर जो है आम आदमी पार्टी को उसके राष्ट्रीय कार्यालय के दिया जाए। ये अस्थाई है, अभी जो स्थायी होगा उसके लिए पूरी वो ज़मीन दी जाएगी और आम आदमी पार्टी एक स्टेट पार्टी होने के नाते भी उसको यहाँ पर दिल्ली के अंदर दफ्तर मिलना है, ज़मीन मिलनी है जहाँ पे आम आदमी पार्टी अपने दफ्तर का निर्माण करेगी, वो भी अभी आम आदमी पार्टी को नहीं मिला है। तो जब तक अभी फिलहाल के लिए ये मान सकते हैं कि जब तक कि अगला कोई इंतजाम नहीं हो जाता आम आदमी पार्टी के लिए, तब तक आम आदमी पार्टी का यही पता हो सकता है कि आम आदमी पार्टी एक पंडित रविशंकर शुक्ला लेन, नई दिल्ली। दिल्ली से मैं Sharad Sharma, NDTV India.